Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं हिंदी शिक्षण के कुछ प्रश्न, जिसमें हम आज टॉपिक लिया है मैंने पद्य शिक्षण और गद्य शिक्षण, तो इससे संबंधित हम प्रश्न करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, गद्य शिक्षण में प्रयोग की जाती है। ऑप्शन है सर्वमान्य भाषा, छंद अलंकार, उचित लय और हाव भाव। तो देखिए, गद्य शिक्षण की जब हम बात करते हैं तो उसमें छंद और अलंकार नहीं होते हैं, क्योंकि ये पद्य शिक्षण का भाग है। उचित लय ताल ये भी पद्य शिक्षण का है, और हाव भाव सभी जो हैं वो पद्य शिक्षण के भाग हैं। लेकिन गद्य शिक्षण में हम सर्वमान्य भाषा जो है उसका प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है, विभिन्न विधियों द्वारा शब्दों की व्याख्या की जाती है। तो यहाँ पर कुछ विभिन्न विधियों द्वारा शब्दों की व्याख्या की जाती है गद्य शिक्षण में, पद्य शिक्षण में, पत्र शिक्षण में या रचना शिक्षण में। तो हम इन चारों में से किसमें विधियों का प्रयोग करके शब्दों की व्याख्या करेंगे? तो देखिए, बिल्कुल हमें पता है कि हम गद्य शिक्षण के अंतर्गत ही शब्दों की व्याख्या कर सकते हैं, जिसमें हम बहुत सारी विधियों का यूज करते हैं। कविता शिक्षण में रुचि उत्पन्न करने वाली विधि नहीं है। तो यदि हमें यह पता होगी कि कविता शिक्षण में रुचि उत्पन्न करने वाली विधि है, तो उसके अलावा जो बच जाएगी वही हमारा आंसर होगा। ठीक है, तो कविता शिक्षण में हम अंताक्षरी करते हैं, कविता पाठ करते हैं, कवि सम्मेलन भी करते हैं, लेकिन मौन वाचन नहीं करते हैं। द्रुत पाठ में पाठ सरल होते हैं, कठिन होते हैं, शब्दावली अपरिचित होती है, छंद और अलंकार युक्त होते हैं। देखिए, द्रुत पाठ क्या होता है? जब हम बहुत स्पीडली उसे बहुत ही इजी वे में पढ़ लेते हैं, ठीक है, तो वह होता है द्रुत पाठ। तो उसमें पाठ कैसे होंगे? कठिन होंगे, शब्दावली अपरिचित यानी हम उसे जानते भी नहीं होंगे, तो वह क्या कठिन ही होगी, छंद होंगे, अलंकार होंगे। तो ये बी, सी और डी ऑप्शन नहीं होंगे। द्रुत पाठ जो है वो तभी स्पीड से कर सकते हैं जब वो सरल होते हैं। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन फाइव, कविता पाठ का प्रकार है। कविता पाठ का प्रकार है बोध पाठ, द्रुत पाठ, मौन पाठ या सस्वर पाठ। तो हम अभी तक इतने सारे क्वेश्चन कर चुके हैं जिसमें हमें पता है कि मौन पाठ जो है वह किसका भाग होता है, जब हम कोई कहानी उपन्यास पढ़ रहे होते हैं। सस्वर पाठ जो है जब हम यहाँ पर भी गद्य शिक्षण कर रहे होते हैं और द्रुत पाठ जब इसे भी हम बहुत स्पीडली पढ़ देते हैं, ठीक है। लेकिन कविता पाठ का प्रकार जो है वो क्या होगा? बोध पाठ, जिसमें हम कविता का क्या जानते हैं? केवल अर्थ जानते हैं। नेक्स्ट है, प्राथमिक स्तर पर व्याकरण की सर्वोत्तम विधि है। कौन सी है? प्राथमिक स्तर पर निगमन विधि, आगमन विधि, भाषा संसर्ग विधि या आगमन निगमन विधि। अब निगमन विधि जिसमें हम सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले हम नियम बताते हैं, उसके बाद हम उदाहरण की तरफ, ठीक है। अब प्राथमिक स्तर पर हम सबसे पहले नियम बताकर उदाहरण की तरफ जाएंगे तो यह व्याकरण की विधि प्राथमिक स्तर पर सटीक नहीं बैठेगी। आगमन विधि जिसमें हम पहले उदाहरण और उसके बाद फिर हम नियम की ओर ले जाएंगे, लेकिन प्राथमिक स्तर एक से पांचवी क्लास तक की होती है तो हम बच्चों को उदाहरण ही दे देंगे तुरंत और उसके बाद हम नियम बताएंगे, तब भी बच्चों के लिए ये सटीक नहीं होगी क्योंकि बच्चे वहाँ छोटे होते हैं। आगमन और निगमन विधि यह तो हमारी उदाहरण से नियम की ओर जा ही रही है, ठीक है। लेकिन भाषा संसर्ग विधि, इस विधि के अंतर्गत जो है प्राथमिक स्तर पर व्याकरण का ज्ञान देना सर्वोत्तम होता है। क्यों? क्योंकि भाषा संसर्ग विधि वह विधि होती है जिसमें हम जब कोई पाठ पढ़ाते हैं तो उसमें बीच-बीच में जब संज्ञा, सर्वनाम या विशेषण के कोई शब्द आ जाते हैं तो हम वहीं पर उसका ज्ञान दे देते हैं बच्चों को, जिससे कि ना तो हमने उन्हें नियम बताए ना हमने उदाहरण दिए, हमने व्याकरण उन्हें वहीं पर बता दी। उच्च प्राथमिक स्तर पर कहानी शिक्षण की सबसे उपयुक्त विधि है वाचन प्रणाली, मौखिक कहानी, चित्र प्रदर्शन प्रणाली या अधूरी कहानी पूर्ति। तो यहाँ पर कौन सा है? उच्च प्राथमिक स्तर। तो देखिए यहाँ हम कहानी शिक्षण की सबसे उपयुक्त विधि जो है वह देख रहे हैं। तो वाचन प्रणाली जो है, मौखिक प्रणाली और अधूरी कहानी पूर्ति, यह इतनी ज्यादा उपयुक्त नहीं है जितनी कि चित्र प्रदर्शन प्रणाली, क्योंकि यहाँ हम चित्र को दिखाकर कहानी जो है वह बता रहे हैं, तो यह बहुत ही उपयुक्त विधि है। नेक्स्ट है, प्राथमिक स्तर पर रचना शिक्षण के लिए कौन सी विधि उपयुक्त नहीं है? अनुकरण विधि, प्रश्नोत्तर विधि, रूपरेखा विधि या खेल विधि। देखिए प्राथमिक स्तर पर रचना शिक्षण की जो विधियां हैं वह अनुकरण विधि भी है, रूपरेखा भी है और खेल विधि भी है। लेकिन प्रश्नोत्तर विधि जो है वह प्राथमिक स्तर की नहीं है, बल्कि यह उच्च कक्षाओं के लिए है। व्यवहारिक व्याकरण पाठ में व्याकरण शिक्षण दिया जाता है। व्यवहारिक व्याकरण पाठ क्या होता है? जैसे कि हम नॉर्मली बात करते हैं एक दूसरे से और तब हम ना तो उदाहरण बताते हैं ना ही हम नियम बताते हैं, लेकिन हम व्यवहारिक व्याकरण का पाठ करा देते हैं जैसे कि हमने संसर्ग विधि में पढ़ा था। तो व्यवहारिक व्याकरण पाठ में व्याकरण शिक्षण दिया जाता है नियम बताकर, उदाहरण बताकर, बिना नियम बताए या पहले उदाहरण फिर नियम। तो यहाँ हम क्या कर रहे हैं, व्यवहारिक व्याकरण पाठ का ज्ञान दे रहे हैं। तो इसके लिए हम वहाँ पर ना तो नियम बताएँगे ना ही कोई उदाहरण। नेक्स्ट देखिए, रचना का शाब्दिक अर्थ है सजाना, संवारना, व्यवस्थित करना, कलात्मकता या मौलिकता। तो देखिए, रचना शिक्षण का शाब्दिक अर्थ क्या है? रचना यानी जब भी कोई रचना की जाती है तो उसे, उसका अर्थ ही होता है सजाना या संवारना। नेक्स्ट है, पत्र का अंग नहीं है। जो लेटर होता है उसका अंग क्या नहीं है। जब हमें पता होगा कि यह पत्र के अंग हैं तो हम अपना सही उत्तर पता कर पाएँगे। ए है तिथि, बी है हस्ताक्षर, सी है पता, डी है मौलिक रूप से लिखना। तो पत्र का अंग जो है वो क्या होते हैं? देखिए, हम तिथि भी लिखते हैं, हस्ताक्षर भी करते हैं और पता भी वहाँ लिखते हैं, लेकिन मौलिक रूप से लिखना यानी हर पत्र का अपना अलग-अलग विषय होता है, इसीलिए मौलिक रूप से लिखना पत्र का अंग नहीं है। उसके बाद है ट्वेल्व क्वेश्चन, निबंध के भाग हैं प्रस्तावना, विषय प्रसार, उपसंहार या उपयुक्त सभी। तो हम सभी इतने यहाँ तक पहुँचे हैं जहाँ हमने निबंध काफी लिखे होंगे स्कूल टाइम में, ठीक है। तो निबंध के हमने प्रस्तावना जो है वह हमने देखी, वह भाग होती है सबसे पहली। उसके बाद हम विषय जो है वह लिखते हैं और अंत में हम उसका क्या करते हैं, कंक्लूजन यानी उपसंहार भी लिखते हैं। तो ये सभी निबंध के क्या हैं, भाग। ध्वनियों के लिखित रूप में सांकेतिक चिन्हों को क्या कहते हैं? ध्वनि, जो ध्वनियां होती हैं जो कि हम जो भी बोलते हैं, जैसे है अ या आ या ई, ये सभी ध्वनियां होती हैं। लेकिन जब इनका लिखित रूप है तो सांकेतिक चिन्हों को हम क्या कहेंगे? बोली, उपभाषा, वर्ण या लिपि। तो ध्वनियों का लिखित रूप क्या है? लिपि। उसके बाद है अर्थ ग्रहण उद्देश्य से तात्पर्य है कि विद्यार्थी भाषा में सौंदर्य ला सकेगा, अच्छे बुरे का भेद कर सकेगा, धैर्यपूर्वक सुनकर पढ़ सकेगा या अच्छी पुस्तकों का संग्रह कर सकेगा। अब अर्थ ग्रहण यानी किसी भी भाषा को सुनकर और उसका अर्थ ग्रहण करना यानी उसको समझना, ठीक है। तो अर्थ ग्रहण उद्देश्य से तात्पर्य है कि विद्यार्थी धैर्यपूर्वक सुनकर उसे पढ़ सकेगा और उसका अर्थ ग्रहण करके उसका ज्ञान ले सकेगा।
दृष्टि बिंब और श्रुति बिंब, यानी बिंब हमारे चार होते हैं, श्रुति बिंब और दृष्टि बिंब यहाँ दो दिए गए हैं। इसके एकीकरण से मस्तिष्क में क्रिया होती है। चित्र और शब्द क्रम से ध्यान में आते हैं, शब्द सुनाई पड़ता है, वस्तु का प्रत्यक्षीकरण होता है या वस्तु से ध्वनि रूप शब्द का जुड़ाव होता है। अब यहाँ पर हमारे दोनों बिंब जो हैं वह पूछ लिए गए हैं। तो इससे क्या होता है, जब हम किसी चीज को देखते हैं और सुनते भी हैं तो इससे हमारे मस्तिष्क में उस वस्तु से ध्वनि रूप शब्द का जुड़ाव हो जाता है, ठीक है, क्योंकि हमने उस वस्तु को देख भी लिया है और उसे क्या कर लिया है, सुन भी लिया है, जिससे कि हमारे मस्तिष्क में उस वस्तु का ध्वनि रूप शब्द जो है उसका जुड़ाव हो जाता है। कुत्ते के भौंकने की आवाज से मस्तिष्क में कौन सा बिंब होगा? दृश्य बिंब होगा, श्रुति बिंब होगा, विचार बिंब होगा या भाव बिंब होगा। अब यहाँ पूछा है कुत्ते के भौंकने की आवाज से। अब आवाज जो है जिसके लिए हमारे मस्तिष्क में श्रुति बिंब जो है वह होगा। एक शिक्षक कक्षा में कविता के वाचन पाठ का आयोजन कर रहे हैं, वे किस प्रकार के भाषाई कौशल के विकास का उपाय कर रहे हैं? अर्थग्रहण, लय, लयात्मक अभिवृत्ति, अभिनय कौशल या व्याकरण ज्ञान। अब देखिए हर क्वेश्चन को आप तोड़कर पढ़िए। कविता के वाचन पाठ का आयोजन, ठीक है, वाचन पाठ पर आप फोकस करिए। वाचन पाठ का आयोजन कर रहे हैं तो वे किस प्रकार के भाषाई कौशल के विकास का उपयोग करेंगे? तो जब हम वाचन पाठ का आयोजन करेंगे तो वहां हम क्या करेंगे, बोलेंगे, ठीक है, जिससे कि हमारा लयात्मक अभिव्यक्ति जो है इस कौशल का विकास होगा। कौन सा कार्य अर्थ ग्रहण की कुशलताओं के विकास के लिए ज्यादा उपयोगी होगा? अभी मैंने आपको बताया था अर्थ ग्रहण यानी कि किसी भी चीज को सुनकर और उसे धारण करना, मौन वाचन करना, व्याकरण शिक्षण करना, सस्वर वाचन करना या वर्णन करना। तो अर्थ ग्रहण की कुशलताओं के विकास के लिए ज्यादा उपयोगी क्या होगा? मौन वाचन करना, क्योंकि मौन वाचन करके ही हम अपनी अर्थ ग्रहण की कुशलताओं का विकास कर सकते हैं, जो कि व्याकरण शिक्षण से नहीं कर सकते, सस्वर वाचन से नहीं किया जा सकता और ना ही वर्णन से कर सकते हैं, क्योंकि मौन वाचन ही है जिससे कि हम अपने अर्थ ग्रहण यानी उस चीज को समझने की कुशलता का विकास कर सकते हैं। पहली कक्षा की पाठ्य पुस्तक में आरंभ में केवल चित्र ही क्यों दिए जाते हैं?
चित्रकला सिखाने के लिए, रंगों का ज्ञान कराने के लिए, वार्तालाप सिखाने के लिए या अक्षर ज्ञान सिखाने के लिए। अब हमें पता है कि पहली क्लास का जो बच्चा है वह इतना छोटा होता है कि ना तो वह ड्राइंग कर सकता है, ना ही उनको कलर का ज्ञान होता है, ना ही अक्षर का ज्ञान होता है, क्योंकि अक्षर का ज्ञान तो हम पाठ्य पुस्तक में उसे करवाएंगे। तो चित्र जो है वह है केवल वार्तालाप, यानी कि बच्चों का आपसी जो बातें हैं वह सिखाने के लिए वहाँ चित्र दिए जाते हैं, जिससे कि वो बात करना सीख पाए। यह सबसे पहली स्टेज होती है। उसके बाद हम उन्हें अक्षर का ज्ञान करवाते हैं और थोड़े जब क्लास हो जाती हैं, जब वो दूसरी या तीसरी कक्षा में आता है, तब हम उन्हें रंगों का ज्ञान करवाते हैं और उसके बाद हम उन्हें चित्रकला सिखाते हैं। तो ये आज का अंतिम प्रश्न था। आज हमने 19 क्वेश्चन किए, लेकिन हमने बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पर सीखा। इसी तरीके से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और प्रैक्टिस के साथ। Thank you.